लोकसभा चुनाव का बिगुल बज गया है। चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। इसके साथ ही चर्चाएं शुरू हो गई है कि इस चुनाव में क्या मुद्दे छाए रहेंगे और किन बातों पर फोकस रहेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने टीवी चैनल पर कई बड़ी बातें कही हैं। उन्होंने कहा है कि वह हेडलाइन पर नहीं, डेडलाइन पर बातें करते हैं। उन्होंने अपनी सरकार की कई उपलब्धियों का बखान भी किया। इसके बाद इस बात पर चर्चा तेज हो गई कि आखिर आने वाले चुनावों में कौन-कौन से वो विषय हैं जो मुद्दे बनेंगे, किन मुद्दों पर सबसे ज्यादा बातें होंगी। आइए आपको बताते हैं कि लोकसभा चुनाव 2024 में किन मुद्दों पर सबसे ज्यादा बातें होने की उम्मीद है। तो सबसे पहले बात राम मंदिर की। इस चुनाव में राम मंदिर का मुद्दा छाया रहेगा। एक तरफ भाजपा भव्य राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का श्रेय ले रही है, भाजपा के नेता अलग-अलग इलाकों से श्रद्धालुओं को दर्शन कराने के लिए ले जा रहे हैं। उधर विपक्ष की कोशिश है कि इस मुद्दे पर भाजपा को लाभ नहीं मिले। यही वजह है कि कभी कोई नेता मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा पर सवाल उठाता है तो कभी कोई इसका श्रेय लेने की कोशिश करता है। विकास पर भी खूब होगी चर्चा। सत्ताधारी भाजपा पिछले 10 साल में हुए विकास के मुद्दे को चुनाव के दौरान जमकर उठाएगी। बीते 10 साल में बिजली, सड़क, पानी से लेकर तकनीक तक के क्षेत्र में सरकार की उपलब्धियों को चुनाव के दौरान जमकर प्रचारित करेगी। वहीं विपक्ष विकास के दावों को खोखला बताने के लिए महंगाई, बेरोजगारी जैसे मुद्दों को उठाएगा, जिसकी पूरी उम्मीद है। वह सरकार की योजनाओं के दावों को भी खोखला बताने की कोशिश करेगा। परिवारवाद पर छिड़ गई है जंग। लोकसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा से पहले ही राजनीतिक दलों के बीच परिवारवाद के मुद्दे पर सियासी संग्राम छिड़ चुका है। एक तरफ भाजपा विपक्ष को परिवारवादी पार्टियों का गठबंधन बता रही है, दूसरी ओर विपक्ष ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के परिवार पर सवाल उठा दिया है। हालांकि भाजपा ने इसे भी अपने पक्ष में करने के लिए मोदी का परिवार नाम से सोशल मीडिया कैंपेन तक शुरू कर दिया है, जो काफी लोकप्रिय हो चुका है। भ्रष्टाचार का मुद्दा भी खूब उठेगा। भाजपा विपक्ष को इस मुद्दे पर पूरे चुनाव के दौरान घेरती नजर आएगी। चुनाव से पहले विपक्षी नेताओं के घरों पर छापे में मिली नोटों की गड्डियों का जिक्र खुद प्रधानमंत्री मोदी अपने भाषणों में करते रहे हैं। वहीं विपक्ष लगातार आरोप लगाता रहा है कि छापे सिर्फ विपक्षी नेताओं पर पड़ते हैं, जो भ्रष्टाचारी भाजपा में शामिल हो जाता है उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती। ऐसे हमले विपक्ष की ओर से लगातार किए जाएंगे, इसकी पूरी उम्मीद है। बेरोजगारी को सब अपने आईने से दिखाएंगे। बेरोजगारी का मुद्दा भी विपक्ष चुनाव के दौरान जमकर उठा सकता है। भर्ती परीक्षाओं में होने वाले पेपर लीक का मुद्दा भी चुनाव के दौरान विपक्ष द्वारा उठाया जाएगा। वहीं सत्ता पक्ष विभिन्न परीक्षाओं में पेपर लीक के बाद सरकारों द्वारा की गई कार्रवाई को गिनाएगा। कांग्रेस पहले ही सेना भर्ती योजना पर सवाल उठा चुकी है। राहुल गांधी 30 लाख युवाओं को सरकारी नौकरी देने की घोषणा कर चुके हैं। वहीं गैर भाजपा शासित राज्यों में बेरोजगारी का मुद्दा विपक्ष के खिलाफ ही जाता दिख रहा है। इसका सबसे बड़ा उदाहरण झारखंड है, जहां इंडिया गठबंधन की सरकार है। यहां युवाओं में रोजगार को लेकर राज्य सरकार के खिलाफ नाराजगी है।
साथ ही यहाँ पेपर लीक कांड भी हुआ और सबसे पहले हुआ जिसकी चर्चा पूरे देश में हुई। जातिगत जनगणना को लेकर हावी होने की कोशिश करेगा विपक्ष। राहुल गांधी से लेकर तेजस्वी यादव और अखिलेश यादव तक विपक्ष के ज्यादातर नेता जातिगत जनगणना के मुद्दे उठाते रहे हैं। चुनाव के दौरान भी विपक्ष इस मुद्दे पर सत्ताधारी भाजपा को घेरने की कोशिश करेगा। वहीं भाजपा इस मुद्दे पर लगातार कहती रही है कि देश में केवल चार जातियां होती हैं। ये जातियां गरीब, किसान, महिला और युवा हैं। चुनाव के दौरान ऐसे ही दावे प्रतिदावे किए जाते रहेंगे। हालांकि दो माह पहले पांच राज्यों में हुए विधानसभा चुनाव में विपक्ष को इस मुद्दे पर कुछ खास हासिल नहीं हो सका था। सबसे ज्यादा गर्म रहेगा सीएए का मुद्दा। सीएए यानी नागरिकता संशोधन अधिनियम की अधिसूचना जारी हो चुकी है। भाजपा शुरू से ही कहती रही है कि वह सीएए लागू करके अपने पड़ोसी देशों से आए हिंदू शरणार्थियों को नागरिकता प्रदान करेगी। इन चुनावों से पहले इसे लागू करके भाजपा बहुत बड़ी माइलेज लेने की फिराक में है। विपक्ष का आरोप है कि ऐन चुनाव के मौके पर जानबूझकर सरकार इस कानून को लागू कर रही है, इसलिए इसका मंतत्व स्पष्ट है। राष्ट्रवाद बनेगा भाजपा का हथियार। राष्ट्रवाद हमेशा से ही भारतीय राजनीति में चुनावी मुद्दा रहा है। भारतीय जनता पार्टी इस मुद्दा को लेकर हर बार कांग्रेस और दूसरी पार्टियों को घेरती रही है। पार्टी का हर नेता विपक्ष को राष्ट्रवाद के मुद्दे पर घेरता दिख रहा है। वहीं कांग्रेस समेत पूरा विपक्षी गठबंधन भी खुद को राष्ट्रवाद के साथ खड़ा दिखाने की कोशिश कर रहा है, पर कुछ खास मौकों पर विपक्ष को राष्ट्रवाद के मुद्दे पर कमजोर पड़ते भी देखा गया है।